अचानक से घर पर गेस्ट आ जाएं और समझ में ना आ रहा हो कि मीठे में क्या खिलाया जाए और अगर घर पर ब्रेड अवेलेबल हो, ये झटपट से टेस्टी ब्रेड की मिठाई को बनाकर रेडी कर सकते हैं। और आपके गेस्ट बोलेंगे कि वाह, ये मिठाई आपने कहाँ से मंगवाई है। जब आप बोलेंगे कि ये मैंने घर पर बनाई है तो आपसे recipe भी ज़रूर पूछेंगे। तो आज मैं आपके साथ bread coconut malai recipe की डेजर्ट को share करूंगी।
Hello friends, welcome back to my channel. मैं नीतू स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल Nitu's homeworld में। तो आइए recipe को शुरू करते हैं।
अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को like share subscribe करना ना भूलें। इस डेजर्ट को बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में मैंने फुल फैट दो कप दूध लिया है। तो यहाँ पर आप फुल फैट का यूज़ करें। ये देखिए, यहाँ पर मैंने मलाई के साथ में दूध को लिया है। अब इसी दूध में से मैं वन फोर्थ कप यानी एक चौथाई कप दूध को अलग कर रही हूँ। तो इस दूध का हम क्या करेंगे ये मैं आगे की वीडियो में बताऊंगी, तो मेरे इस वीडियो को एंड तक आप देखें। अब इसको अच्छे से कंटिन्यूअस स्टिर करते जाएंगे। तो आप हाई फ्लेम पर इसको एक बॉयल आने देंगे। तो ये देखिए बॉइलिंग आनी शुरू हो चुकी है। तो ये देखिए बॉईल हो गया। अब हम यहाँ पे फ्लेम को लो कर देंगे और इसके साइड से इसकी मलाई को निकालते हुए इसे दूध में मिक्स करते जाएंगे। और ये देखिए यहाँ पर हमने फ्लेम को फिर से हाई कर दिया है और ये फिर से उबाल आ रही है। तो इसी तरीके के सेम प्रोसेस से हमें दूध को बॉइलिंग करते जाना है और दूध को हमें सुखा लेना है। तो हमें दूध को इतना सुखाना है, यहाँ पर जो हमने दो कप दूध लिया है तो वो सूख के लगभग सवा एक कप या फिर डेढ़ कप के आसपास में बच सके। अब हम इसमें केसर ऐड कर देंगे। तो केसर मैंने यहाँ पर 10 से 15 लिया है। अब इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे वन टीस्पून और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लेंगे क्योंकि हमें केसर का इसमें कलर लाना है, तो केसर को अच्छे से उबाल आने देंगे। तो आइए अब हम नेक्स्ट प्रोसेस को करते हैं। उसके लिए मैंने एक बाउल में two tablespoon custard powder लिया है और इसको अब उसी दूध से जो मैंने वन फोर्थ कप जो निकाला था उसी दूध से इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो धीरे धीरे कर कर इसको ऐड करेंगे। तो ये दूध जो है हमारा हल्का गुनगुना है। अब इसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। ध्यान रखेंगे कि custard powder का कोई भी लम्स ना रहे, अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए ये। अब ये बाकी के बचे हुए दूध जो हैं इसमें मैं मिक्स कर दूंगी, यानी टोटल मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप दूध इसमें मिक्स कर दिया है। अब ये देखिए ये जो स्लरी है ये बनकर रेडी है। आइए अब मिल्क को देख लेते हैं। तो यहाँ पर मिल्क देखिए हमारा ये जो है ये सूख कर थोड़ा कम हो गया है। तो हमें दूध को इतना ही सुखाना है। तो अभी इसके फिर से ये साइड में जो मलाई लगी है ना, इसको निकाल कर दूध में मिक्स करते जाएंगे। मिक्स करने से इसका टेस्ट जो है बहुत ही रिच फ्लेवर देता है। अब हम इसको फिर से चलाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पर बॉइलिंग आनी शुरू हो चुकी है। अब हम फ्लेम को थोड़ा लो कर देंगे और धीरे-धीरे स्लरी को ऐड करते जाएंगे और कंटिन्यूअस स्टिर करते जाएंगे। इसे छोड़े ना, अगर आप छोड़ देंगे तो इसमें लम्स पड़ सकते हैं, तो इसको लम्स नहीं पड़ने देना है। इसको कंटिन्यूअस और हम चलाते जाएंगे और पका लेंगे।
तो ये देखिए, यहाँ पर हमारा जो स्लरी है और दूध है वो दोनों एक दूसरे में मिक्स हो चुका है। यहाँ पर अभी हमने फ्लेम को मीडियम टू लो रखा है और कंटिन्यूअस इसको स्टिर करते जाएँगे। अब हम इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट्स को ऐड कर देंगे। तो ये बिल्कुल आप पर डिपेंड करता है, आपके घर में जो भी ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल हो। अगर है तो अच्छी बात है, नहीं है तो कोई बात नहीं। ये अपने आप में ही ये जो दूध है बहुत ही रिच फ्लेवर देगा। तो मैंने यहाँ पर स्लाइस किए हुए बादाम और पिस्ता को ऐड किया है और इसको भी एक से दो मिनट के लिए चलाते हुए पका लेंगे। अब मिक्स करते करते दूध ने अपना सारा फ्लेवर को एब्जॉर्ब कर लिया है। इलायची पाउडर हो, पिस्ता हो, custard powder हो, जो भी हो। अब यहाँ पर हमारा कस्टर्ड फ्लेवर का मलाई जो है ये बनकर रेडी है। तो अब इसको ठंडा करना है। तो ठंडा करने के लिए एक बाउल में इस तरीके से हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। पहले तो आप चाहें तो रूम टेम्परेचर पर भी इसको रख सकते हैं और चाहें तो फ्रिज में भी इसको स्टोर कर सकते हैं आधे घंटे के लिए। ये ठंडा हो जाएगा तो और भी टेस्टी लगेगा। तो मैंने इसको रूम टेम्परेचर पर ही रखा है। अब एक दूसरे बाउल में हम यहाँ पर मिल्क को रेडी करेंगे। तो यहाँ पर मिल्क को रेडी करने के लिए सबसे पहले मैंने इसमें पाउडर शुगर ऐड किया है। तो यहाँ पर अब एक ट्विस्ट आता है। तो पाउडर शुगर मैंने यहाँ पर लगभग डेढ़ चम्मच लिया है और यहाँ पर अब हम मिल्क पाउडर का यूज़ कर रहे हैं। तो मिल्क पाउडर मैंने यहाँ पर तकरीबन चार से पाँच चम्मच लिया है, यानी बड़ा चम्मच से चार से पाँच चम्मच, और इसमें हम मलाई भी ऐड कर देंगे। तो ये मलाई आप घर में आसानी से बना सकते हैं। दूध लेते हैं ना, उसमें जो मलाई ऊपर जम जाती है वो मलाई को निकालें, मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड करें और ऐड कर दें। इसमें मैंने फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर का यूज़ किया है। और ये देखिए, ये है नटमेग। ये जायफल आपके घर में, सभी के घर में होता होगा। तो इसकी बस इस तरीके से इसको ग्रेटर पर इसको ग्रेट कर लेंगे। अब पिंच ऑफ नटमेग पाउडर चाहिए हमें। अगर आपके पास नटमेग का पाउडर यानी जायफल का पाउडर हो तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं, और नहीं तो इस तरीके से आप इसको घिस कर भी डाल सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स करना है ताकि मलाई का कोई भी लम्स ना रहे। अब ये देखिए, यहाँ पर मैंने डेसिकेटेड कोकोनट लिया है। तो आप चाहें तो इसकी पेस्ट भी बनाकर डाल सकते हैं, बट मैं इसको ऐसे ही डाल रही हूँ। इससे भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इसको थोड़ा-थोड़ा डालकर हम इसमें ऐड करेंगे और मिक्स करते जाएँगे और इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। डेसिकेटेड कोकोनट को आप अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लें। तो ये देखिए, यहाँ पर वन टेबलस्पून डेसिकेटेड कोकोनट और मिक्स करेंगे। तो ये पेस्ट जो है ग्लू का काम करेगा ब्रेड को स्टिक करने में। तो ये देखिए, बहुत अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। अब इसको एक साइड पे रखते हैं। अब यहाँ पर मेन इंग्रेडिएंट्स आता है, वो है ब्रेड। तो यहाँ पर मैंने एट पीस लिए हैं ब्रेड स्लाइस के। अब इसको मैं दो दो पीस रख कर और इसकी कटिंग करूँगी। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने अभी दो पीस ले लिया है। अब सबसे पहले इसके साइड के एजेस को कट कर देंगे। तो इस तरीके से ब्रेड के साइड के पोर्शन को कट करते हुए, और ये देखिए, ये हमारा ब्रेड रेडी है। इसी तरीके से बाकी के भी ब्रेड्स को हम साइड से कट कर लेंगे।
और ये जो साइड के एजेस जो कट रहे हैं ना, इट मीन्स कि जो ब्रेड का जो साइड का जो हिस्सा है तो उसको हम फेंकेंगे नहीं, ये हम नेक्स्ट recipe में यूज़ करेंगे ब्रेड क्रम्स के रूप में। तो इसको आप फेंके ना, इसको ब्रेड क्रम्स बना लें। और अब ये देखिए यहाँ पर हमारे साइड के एजेस कट होके ब्रेड रेडी हैं। अब इनको हम फिर से दो दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। इट मीन्स कि दो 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 ब्रेड लेकर इसको साथ में रखेंगे, क्योंकि हमें इसको स्टिक करना है। तो स्टिक करने के लिए यहाँ पर ये देखिए, ये जो हमने पेस्ट रेडी किया है ना कोकोनट और मलाई का, इसको हम इस ब्रेड के ऊपर लगाएँगे। तो अच्छे से चारों तरफ स्प्रेड हो जाना चाहिए, क्योंकि हमें दो ब्रेड को एक साथ स्टिक करना है, यानी कि चिपकाना है। तो इस तरीके से मैंने चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। अब ये देखिए, ये दूसरी ब्रेड स्लाइस को इसके ऊपर हम रखकर प्रेस कर देंगे ताकि ये दोनों ब्रेड आपस में चिपक सके और अंदर से बहुत ही अच्छा फ्लेवर दे सके। तो इसी तरीके से हम सारे ब्रेड स्लाइस के ऊपर ये मलाई को लगाते जाएँगे और दो दो लेयर करते जाएँगे। तो अब ये देखिए, यहाँ पर हमारे जो स्टिक किए हुए ब्रेड्स हैं ये रेडी हो चुके हैं। तो एट पीस में से हमने चार पीस को किया है, यानी कि हम एट पीस ब्रेड को चार पीस ब्रेड कर लिया है हमने। तो इस तरीके से मैंने सबसे पहले स्लैंटिंग में काटा है और अगेन मैं इसको स्लैंटिंग में काटूँगी। इट मीन्स कि मैंने क्रॉस का साइन दे दिया है, ये देख रहे हैं आप ना, इस तरीके से। तो यानी कि ये एक ब्रेड जो पीस मैंने तैयार किया था उससे फोर यहाँ पर हमारे ब्रेड के मिठाई तैयार हुए हैं। आप चाहें तो किसी भी शेप का अपने चॉइस के अकॉर्डिंग दे सकते हैं। टोटल पीस सिक्सटीन बनेंगे। आइए नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर मैंने फिर से मिल्क पाउडर लिया है और गुनगुना पानी का यूज़ कर रही हूँ ताकि हम जो इससे पेस्ट है वो अच्छे से बना सकें। अगर आप ठंडा पानी का यूज़ करेंगे तो मिल्क पाउडर जो है वो लम्स फॉर्म कर देगा और ये अच्छा नहीं लगेगा। तो हमें बिल्कुल दूध की तरह इसका फॉर्म तैयार करना है। तो ये देखिए बिल्कुल दूध रेडी है यहाँ पर। तो आप चाहें तो अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लें। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर और भी मिल्क पाउडर डालकर इसको और दूध की तरह गाढ़ा सा तैयार कर लिया है। आप चाहें तो इसके जगह पे दूध का भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये देखिए इस तरीके से मिल्क में ब्रेड को डिप करते जाएँगे और एक प्लेट पे रखते जाएँगे। तो इस तरीके से सारे ब्रेड जो मैंने स्टिक करके रखे थे और शेप में काट कर रखे थे, तो ये देखिए मैंने इस तरीके से प्लेटिंग के साथ ने ब्रेड स्लाइस को रख दिया है। अब ये देखिए ऊपर से हमारा मलाई जो है इसको भी मैंने पोर कर दिया। तो ये बिल्कुल अच्छे से चिल्ड हो चुका है। अगर आप चिल्ड इस पे पोर करिएगा तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसको आप डेकोरेशन अपने चॉइस के अकॉर्डिंग करें। तो यहाँ पर मैं चांदी के बर्क के साथ गार्निश कर रही हूँ और कुछ थोड़े से ड्राई फ्रूट्स के साथ भी गार्निश किया है मैंने। आप इसको चिल्ड कर कर भी खा सकते हैं। इसको फ्रिज में आधे घंटे के लिए रख दें और ये दो दिन तक आराम से चलेगा, कोई बात नहीं है। आप इसको एयर टाइट कंटेनर में अच्छे से फ्रिज में रखें और इंजॉय करें। आई होप मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो मेरे चैनल को लाइक share सब्सक्राइब करना ना भूलें।